अस्सलामुअलैकुम। तो आज हम क्लास नाइन का चैप्टर नंबर वन करेंगे। चैप्टर का नेम है matrices एंड डिटर्मिनेंट्स। तो इसकी एक्सरसाइज 1.1 देखेंगे। तो इसका फर्स्ट क्वेश्चन है find the order of the following matrices. तो इसके अंदर आपने matrices के ऑर्डर को फाइंड करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि ऑर्डर होता क्या है और इसको हम किस तरह से फाइंड कर सकते हैं। तो सबसे पहले एक मैट्रिक्स लिखते हैं। तो मैट्रिक्स हम किस तरह से लिखते हैं, इस तरह से एक स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर हम कुछ वैल्यूज़ लिख लेते हैं। फॉर एग्जांपल ए, बी, सी और डी, ठीक है। ये एक मेरे पास मैट्रिक्स है, इसके अंदर ए, बी, सी, डी ये हमारे पास कहलाती हैं एंट्रीज़। तो अगर ये हॉरिजॉन्टल फॉर्म में आपके पास अगर वैल्यूज़ हैं, मीन्स कि ये वाली चीज़ ये हॉरिजॉन्टल फॉर्म में है, तो ये आपके पास कहलाती है आर वन, ठीक है। हॉरिजॉन्टल फॉर्म में ये चीज़ आपको कहलाती है रो, ठीक है। तो ये हमारे पास है रो और इसको हम आर वन कह देते हैं। और इस तरह से ये एक सेकंड रो है, ये भी हॉरिजॉन्टल फॉर्म में है, तो ये हमारे पास are to कहलाएगी, ठीक है। तो एक मैट्रिक्स जिसके अंदर वैल्यूज़ हॉरिजॉन्टल फॉर्म में हों वो हमारे पास रो कहलाती है। अब हॉरिजॉन्टल फॉर्म में भी इसके अंदर वैल्यूज़ हैं और इसके अंदर वर्टिकल फॉर्म में भी हैं। किस तरह से कि ये वाली वैल्यूज़ आपके पास वर्टिकल फॉर्म में है, इस तरह से ये आपके पास वर्टिकल फॉर्म में है, तो ये आपके पास कहलाते हैं कॉलम, ठीक है। ये है कॉलम, तो इसको हम कह देते हैं सी वन और ये है सी टू। तो इस तरह से हमारे पास मैट्रिक्स गिवन होंगे। जो वैल्यूज़ हमारे पास हॉरिजॉन्टल फॉर्म में होंगी वो रो कहलाएंगी और जो वर्टिकल फॉर्म में होंगी वो कॉलम कहलाएंगी, ठीक है। अब इसके अंदर हम रोज़ को है जो है वो हम रिप्रेजेंट करते हैं एम से और कॉलम को रिप्रेजेंट करते हैं एन से। तो अब किसी भी मैट्रिक्स का ऑर्डर हम किस तरह से डिफ़ाइन करते हैं, इस मैट्रिक्स को हम एक दफ़ा और लिख लेते हैं ए बी सी डी। तो अब अगर इसी मैट्रिक्स का मैंने ऑर्डर डिफ़ाइन करना है तो मैं किस तरह से लिख सकती हूँ कि एम बाय एन, ठीक है। कि सबसे पहले मैं मैट्रिक्स की रोज़ को बताऊंगी और फिर मैट्रिक्स के कॉलम को, ठीक है। पहले रोज़ हम लिखेंगे और कॉलम लिखेंगे, और आप इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं एम क्रॉस एन। तो अब इसके अंदर रोज़ कितनी है, ये फर्स्ट रो है मेरे पास और ये है सेकंड रो, तो इसके अंदर टू रोज़ हैं बाय, और इसके अंदर कॉलम कितने हैं, ये फर्स्ट कॉलम और ये सेकंड कॉलम, तो इसके अंदर कॉलम भी टू हैं। तो इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं टू बाय टू, या फिर आप इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं टू बाय टू। दोनों को हम रीड एक ही तरह करेंगे टू बाय टू। तो इस कॉलम, इस मैट्रिक्स का हमारे पास ऑर्डर क्या होगा, टू बाय टू।
एक और एग्जांपल देखते हैं। फॉर एग्जांपल एक मेरे पास मैट्रिक्स है one three seven eight four five, ठीक है, ये एक मेरे पास मैट्रिक्स है। अब इसका ऑर्डर हमने डिफाइन करना है, तो सबसे पहले हम इसकी रोज़ देखेंगे। तो ये इसकी फर्स्ट रो है और ये इसकी सेकंड रो है। तो इसके अंदर रोज़ कितनी हुई, टू, और इसके अंदर कॉलम कितने हैं, वन टू और थ्री, ठीक है। ये फर्स्ट कॉलम, ये सेकंड कॉलम और ये थर्ड कॉलम। तो ये आएगा इसका ऑर्डर टू बाय थ्री, या आप इसको लिख सकते हैं two multiply three, two by three, ठीक है। तो इसके क्वेश्चन नंबर वन के अंदर ये मैट्रिक्स गिवन है और इनके आपने ऑर्डर बताना है, ठीक है। तो सबसे पहला ए मैट्रिक्स है, ए के अंदर वैल्यूज़ हैं two three minus five and six. तो इसका ऑर्डर क्या बनेगा, तो इसके अंदर रोज़ कितनी है, टू, तो ये टू आ गया, और इसके अंदर कॉलम कितने हैं, टू, ठीक है, टू ही रोज़ हैं और टू ही कॉलम्स हैं। तो इसका सेकंड पार्ट है, ई मैट्रिक्स है A B C D E F, ठीक है, ये इसके अंदर एंट्रीज हैं। तो इसका ऑर्डर क्या होगा, सबसे पहले रोज़ देखते हैं, first row, second row and third row, three rows हैं। इसके कॉलम चेक करते हैं, वन एंड टू, तो थ्री बाई टू इसका ऑर्डर बनेगा। नेक्स्ट है इसका बी मैट्रिक्स। बी मैट्रिक्स में कितनी रोज़ हैं, टू रोज़ हैं, और कॉलम कितने हैं, वन टू, तो टू ही इसके अंदर कॉलम है। नेक्स्ट है सी मैट्रिक्स। सी मैट्रिक्स में रोज़ कितनी है, वन, ठीक है, वन रो है, और कॉलम कितने हैं, ये एक और ये दो, तो इसके अंदर टू कॉलम्स है, वन बाय टू इसका ऑर्डर होगा। देन एफ मैट्रिक्स है, एफ में कितनी रोज़ हैं, ये इस तरह से एक रो है और इसमें कॉलम कितने हैं इसी फॉर्म में, तो ये कॉलम भी वन है, तो वन बाय वन इसका मैट्रिक्स बनेगा। इस तरह इसका डी मैट्रिक्स है, तो इसमें रोज़ कितनी है, one two and three, three rows हैं और कॉलम कितने हैं, वन, तो थ्री बाय वन इसका ऑर्डर बनेगा। देन है जी मैट्रिक्स। जी मैट्रिक्स में कितनी रोज़ है, one two and three, three rows हैं और कॉलम कितने हैं, one two and three, three by three का ये मैट्रिक्स है। उसके बाद है एच मैट्रिक्स, तो एच के अंदर कितनी रोज़ हैं, one and two, two rows हैं और कॉलम कितने हैं, वन टू एंड थ्री, तो इसका ऑर्डर बनेगा टू बाय थ्री, ठीक है। ये इसका फर्स्ट पार्ट हो गया। नेक्स्ट इसका सेकंड पार्ट है which of the following matrices are equal. तो आपने इसमें से बताना है कि इक्वल मैट्रिसेस कौन से हैं। तो सबसे पहले हम इक्वल मैट्रिक्स देख लेते हैं कि होता क्या है। इक्वल मैट्रिसेस, ऐसे मैट्रिसेस जिनका कोई दो मैट्रिक्स, फॉर एग्जांपल पहले हम इधर लेट कर लेते हैं कि ए मैट्रिक्स है मेरे पास वन टू थ्री फोर और बी मैट्रिक्स है वन टू थ्री और फोर, ठीक है। तो इसकी फर्स्ट कंडीशन क्या है कि अगर ये दोनों मैट्रिक्स इक्वल मैट्रिक्स तब कहलाएंगे जब इन दोनों का ऑर्डर सेम होगा, मींस के order of A matrix of A matrix equal होगा ऑर्डर ऑफ बी मैट्रिक्स, कि ए और बी मैट्रिक्स का ऑर्डर जो है वो सेम होना चाहिए। देन इसकी जो सेकंड कंडीशन है वो क्या है कि इनकी जो एंट्रीज़ हैं, ये जो नंबर्स हैं इनके, इन नंबर्स या एलिमेंट्स, इनको हम एंट्रीज़ बोलते हैं। तो ये जो एंट्रीज़ हैं और जो करस्पॉन्डिंग एंट्रीज़ हैं वो सेम होनी चाहिए। मींस के कि इसका ए मैट्रिक्स का जो फर्स्ट एलिमेंट है और जो बी मैट्रिक्स का फर्स्ट एलिमेंट है वो सेम होना चाहिए। इस तरह जो इनका सेकंड एलिमेंट है, मीन्स कि सेकंड एंट्री है वो सेम होनी चाहिए। और जैसे थर्ड है थ्री है तो इधर भी थ्री होना चाहिए, इधर फोर है तो इधर भी फोर होना चाहिए। तो इसकी सेकंड कंडीशन है कि करस्पॉन्डिंग एंट्रीज सेम होनी चाहिए, करस्पॉन्डिंग एंट्रीज आर सेम। तो दो मैट्रिक्स इक्वल मैट्रिक्स तब कहलाएंगे जब उन दोनों मैट्रिक्स का ऑर्डर सेम होगा और सेकंड चीज़ कि उनकी करस्पॉन्डिंग एंट्रीज इक्वल होनी चाहिए, मींस कि सेम होनी चाहिए। तो क्वेश्चन नंबर टू के अंदर ये मैट्रिक्स गिवन है, तो इनमें से आपने देखना है कि कौन सा मैट्रिक्स किस मैट्रिक्स के इक्वल है। सबसे पहले ए मैट्रिक्स से स्टार्ट करते हैं। ए मैट्रिक्स में है जस्ट थ्री, तो आपने देखना है कि कौन सा मैट्रिक्स है जिसके अंदर सिर्फ एंट्री थ्री है। तो इन सब के अंदर इसमें भी दो एंट्रीज़ हैं, इसमें भी दो हैं, इसमें भी दो हैं, इसमें भी, इसमें भी, इसमें भी, इसमें, तो इसमें से कोई भी मैट्रिक्स ऐसा नहीं है जिसमें एक एंट्री हो, तो एक किसी के भी इक्वल नहीं है, ठीक है, किसी भी मैट्रिक्स के इक्वल नहीं है। तो इस तरह इसका बी मैट्रिक्स है थ्री एंड फाइव, ठीक है। तो आपने देखना है कि कौन सा मैट्रिक्स है जिसकी एंट्रीज ये हैं, ठीक है, थ्री और फाइव हैं। इसमें फाइव माइनस टू है, इसमें फाइव और थ्री है, ठीक है। अब आपने यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना कि इसके अंदर भी थ्री है और इसके अंदर भी थ्री है और इसके अंदर भी फाइव है, इसके अंदर भी फाइव है। लेकिन हमने कहा था कि इसकी सेकंड कंडीशन क्या थी कि इनकी जो करस्पॉन्डिंग एंट्रीज है, मीन्स कि अगर फर्स्ट एलिमेंट थ्री है तो इसका फर्स्ट एलिमेंट भी थ्री ही होना चाहिए, ठीक है। तो इसका फर्स्ट एलिमेंट फाइव है, तो ये दोनों आपस में इक्वल नहीं है, ठीक है। तो ये कैंसिल हो गया। तो ई मैट्रिक्स देखते हैं, ई मैट्रिक्स में फोर एंट्रीज़ हैं, एफ में टू है लेकिन ये कॉलम में है और इनके जो है एंट्रीज़ हैं वो भी सेम नहीं है, ठीक है।
उसके बाद जी मैट्रिक्स है, तो जी मैट्रिक्स है थ्री माइनस वन और थ्री प्लस थ्री, तो ये हम लिख सकते हैं थ्री माइनस वन का आंसर क्या आएगा टू और थ्री प्लस थ्री का आंसर आएगा सिक्स, तो इसके अंदर टू और सिक्स एंट्रीज है, तो ये भी इसके इक्वल नहीं है। फिर एच एंड एच में भी फोर एंट्रीज हैं और आई मैट्रिक्स है थ्री और थ्री प्लस टू, तो इसको हम लिख सकते हैं ये बन जाएगा थ्री और थ्री प्लस टू आ जाएगा फाइव, ठीक है। तो आई में हमारे पास क्या क्या एंट्रीज हैं, थ्री और फाइव, तो इन दोनों का ऑर्डर भी सेम है। ऑर्डर इनका क्या बन रहा है वन बाय टू और इसका भी वन बाय टू है और इनकी कोरस्पॉन्डिंग एंट्रीज भी सेम है। तो फर्स्ट एलिमेंट थ्री है तो इसका भी फर्स्ट एलिमेंट थ्री है और इसका सेकंड एलिमेंट फाइव है तो इसका भी सेकंड एलिमेंट फाइव है। तो बी मैट्रिक्स इक्वल है आई मैट्रिक्स के। देखते हैं सी में है फाइव और माइनस टू, तो इनमें से कौन सी ऐसी एंट्री है जिसकी एलिमेंट्स, कौन सा ऐसा मैट्रिक्स है जिसके एलिमेंट्स फाइव और माइनस टू है। तो इनके अंदर ऐसा कोई भी एलिमेंट, कोई भी मैट्रिक्स ऐसा नहीं है जिसकी एंट्रीज फाइव और माइनस टू है। फिर चलते हैं डी मैट्रिक्स में। डी मैट्रिक्स में फाइव और थ्री है, तो इसमें हम देखते हैं कि कौन सा मैट्रिक्स है जिसकी एंट्रीज फाइव और थ्री है। तो इसमें भी कोई एलिमेंट नहीं है जिसकी एंट्री, कोई भी मैट्रिक्स ऐसा नहीं है जिसकी एंट्रीज फाइव और थ्री हैं। ई मैट्रिक्स देखते हैं। ई मैट्रिक्स में फोर ज़ीरो सिक्स टू, तो ये टू बाय टू का मैट्रिक्स है और यहाँ पे ये जो एच है ये भी टू बाय टू का मैट्रिक्स है और इनकी करस्पॉन्डिंग एंट्रीज भी सेम है। तो ये इक्वल आ जाएगा ई इक्वल आएगा एच मैट्रिक्स के, ठीक है। अच्छा, ये भी हम देख लेते हैं कि इसमें क्या बनती है हमारे पास एंट्रीज। जे मैट्रिक्स में, जे मैट्रिक्स में है two plus two four, two minus two zero आ जाएगा, टू प्लस फोर सिक्स आ जाएगा, टू प्लस ज़ीरो टू आ जाएगा। तो ये भी हमारे पास यही एच और ई वाली एंट्रीज बन रही हैं, फोर ज़ीरो सिक्स टू, ठीक है। तो ये ई इक्वल है एच के और एच इक्वल जे, ये तीनों मैट्रिक्स इक्वल मैट्रिसेस है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास एफ मैट्रिक्स। एफ में है टू और सिक्स और ये कॉलम मैट्रिक्स है और ये जी भी कॉलम मैट्रिक्स है, तो ये दोनों आपस में सेम है, इनकी एंट्रीज भी सेम है और इनका ऑर्डर भी सेम है। एच मैट्रिक्स भी हो गया, आई भी हो गया, जे भी हो गया, तो ये सारे हमारे क्वेश्चन इधर सोल्व हो गए। बी में इसका थर्ड क्वेश्चन है find the values of A B C and D which satisfy the matrix equation. तो इस मैट्रिक, ये मैट्रिक्स हमें गिवन है, उन्होंने कहा है यहाँ से हमने ए बी सी डी की वैल्यूज़ फाइंड करनी है। तो उन्होंने कहा है कि ये मैट्रिक्स इक्वल है दिस मैट्रिक्स के, तो अगर ये इक्वल है तो इसको हम लिख किस तरह से सकते हैं कि ए प्लस सी इक्वल है ज़ीरो के, ठीक है, इसकी फर्स्ट एंट्री फर्स्ट के इक्वल है। Then A plus two B, A plus two B equal है माइनस सेवन के, फिर सी माइनस वन इक्वल है थ्री के, then four D minus six equal है टू डी के।
ठीक है, तो यहाँ से हमने वैल्यूज़ फाइंड करनी है ए बी सी डी की। तो पहले हम क्या करते हैं, इनको नेम दे देते हैं equation one, two, three and four. ठीक है, अब यहाँ पे ए प्लस सी है, तो यहाँ पे दो अननोन वैल्यूज़ हैं जहाँ से हम वैल्यूज़ नहीं फाइंड कर सकते। यहाँ पे भी दो अननोन है और थर्ड इक्वेशन में c minus one equals to three है, तो यहाँ पे एक अननोन है, तो यहाँ से हम एक वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। तो यहाँ से हम इक्वेशन नंबर थ्री को लेते हैं। By equation three c minus one equals to three, तो सी के साथ वैल्यू माइनस हो रही है तो इक्वल की दूसरी साइड पे जाके ये वैल्यू प्लस हो जाएगी, तो ये आ जाएगा c equals to three plus one. तो यहाँ से हमें सी की वैल्यू मिल जाएगी फोर। ठीक है, तो यहाँ से हम, हमने सी की वैल्यू फाइंड कर ली। अब सी की वैल्यू को हम इस वैल्यू के अंदर इक्वेशन नंबर वन के अंदर पुट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम इसे पुट करते हैं, put value of c in equation one. तो इसे इक्वेशन वन के अंदर पुट करते हैं, a plus c equals to zero. तो यहाँ पे सी की वैल्यू है फोर, तो वो यहाँ पे हम पुट करते हैं, ये आ जाएगा a plus four equals to zero. तो ए के साथ ये वैल्यू प्लस हो रही है, तो इक्वल के दूसरी साइड पे ये क्या हो जाएगी, माइनस। तो यहाँ पे हमें ए का आंसर भी मिल गया और सी का आंसर भी मिल गया। नेक्स्ट हम क्या करते हैं कि यहाँ से हम इसकी वैल्यू फाइंड कर लेते हैं, इक्वेशन नंबर फोर लेते हैं। By equation four, four d minus six equals to two d. तो फोर डी के साथ वैल्यू माइनस हो रही है, तो ये दूसरी साइड पे जाके प्लस हो जाएगी, और ये इक्वल के दूसरी साइड पे प्लस वैल्यू है तो इक्वल के इस साइड पे आके माइनस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा माइनस टू डी। ठीक है, ये वाली इक्वल के दूसरी साइड पे जाके प्लस हो गई और ये प्लस में थी तो इक्वल के इस साइड पे आके माइनस हो गई। तो फोर डी में से माइनस टू डी करेंगे तो आंसर मिलेगा हमें two d equals to six. अब यहाँ से हमने डी की वैल्यू फाइंड करनी है, तो डी के साथ टू मल्टीप्लाई हो रहा है तो इक्वल के दूसरी साइड पे जाके सिक्स के साथ टू क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ से हमें डी की वैल्यू मिल जाएगी। सिक्स को आपने टू पे डिवाइड करना है तो टू थ्री ज़ार सिक्स होता है, ठीक है, टू थ्री ज़ार सिक्स। तो डी की वैल्यू हमें मिल गई थ्री। अब हमने ए, सी और डी की वैल्यू फाइंड कर ली है, जस्ट बी की वैल्यू रह गई है, तो हम इक्वेशन नंबर टू से फाइंड कर सकते हैं। By equation two, a plus two b equals to minus seven. तो यहाँ से हमें ए की वैल्यू पता है, वो हम इधर पुट कर देते हैं। ए की वैल्यू है माइनस फोर, तो आ जाएगा minus four plus two b equals to minus seven.
तो इक्वल के दूसरी साइड पे ये माइनस फोर प्लस फोर हो जाएगा, तो यहाँ से आ जाएगा two B equals to minus seven plus four. तो माइनस सेवन प्लस फोर हमें वैल्यू मिल जाएगी माइनस थ्री। तो बी के साथ वैल्यू मल्टीप्लाई हो रही है तो इक्वल के दूसरी साइड पे जाके ये क्या हो जाएगी डिवाइड, तो ये आ जाएगा माइनस थ्री बाई टू। तो इसको आप सॉल्व करोगे तो ये पॉइंट में अगर आप आंसर लिखना चाहो तो इसका आंसर आएगा माइनस वन पॉइंट फाइव, ठीक है। कि ए का आंसर है माइनस फोर, बी का आंसर है minus one point five, C का आंसर है फोर और डी का आंसर है थ्री।